Rinku Singh बात किए इंडियन टीम के सिलेक्शन के बारे में। जहां गाइस आप लोगों को पता ही होगा कि Rinku Singh इस साल के आईपीएल में कितना अच्छा परफॉर्म किए, वो इजीली इस टूर्नामेंट के one of the most impressive players थे। स्टैट्स भी अगर आप खोल के देखोगे तो इस साल उन्होंने 14 मैचेस में 474 रन्स बनाए with an average of almost 60, 150 के स्ट्राइक रेट में। और यही इंप्रेसिव परफॉर्मेंस को देखकर फैंस चाहते हैं कि वो इंडियन cricket टीम में आए एटलीस्ट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो इसी से रिलेटेड जब Rinku Singh से सवाल पूछा गया अबाउट the selection तो उन्होंने ये रिप्लाई दिया, I am not thinking about team India selection right now, it's not in my hands, I keep working on the things which are in my hands. भाई साहब क्या ही बढ़िया रिस्पॉन्स दिया उन्होंने। ऑफ कोर्स यार सिलेक्शन उनके हाथ में नहीं है, उनके हाथ में है मेहनत करना और अच्छा परफॉर्मेंस देना, तो उनका फोकस खाली उसी चीज पर है। बट रिगार्डिंग this topic कुछ फैंस का थोड़ा डिफरेंट ओपिनियन भी है कि उनके सिलेक्शन से रिलेटेड बातें बहुत जल्दी स्टार्ट हो गई है, उन्होंने बस एक ही सीजन में परफॉर्म किया है। बट अगर हम उनका first class and list A career खोल के देखते हैं तब हम लोग क्लियरली देख सकते हैं कि वो कंसिस्टेंटली सालों से परफॉर्म करते हुए आ रहे हैं। एंड इसीलिए I personally believe कि टीम इंडिया में ऐसा एक मैच विनर डेफिनेटली आना चाहिए।